इस तरहां हम आपसे मुहबत करते हैं, इबादत, इबादत, इबादत करते हैं मैं चुप चाप यू न रह सकी, मेरी बात में कुछ बात थी मेरे हाथ जरा से छिल गए, मुझे खुश्बूओं की तलाश थी खामोशियों को चीर निकल गई, अब तलक जो बंद आवास थी मेरी कलम नमाज बन गई, मेरी लवज कबूल हो गए, मेरी कविता कोई फरियाद थी नमस्कार दोस्तों, तुसी देख रहे हो लाइव ते चैनल मैं हैं पत्रगार अजे पावात, लाइव ते चैनल हमेशा ही अंटेटेन्मेंट दे विच कुछ ना कुछ नवा लेके आंदा हैगा, ऐस तम असी खड़े हैं, इश्मीर सिंग म्यूजिक इंस्टिट्यूट दे रिकॉर्डिंग स्टूडियो दे विच जित थे के टीम इबादत, टीम इबादत सानों तां करना पहरा है क्योंकि एक सूफी सॉंग बहुत ही फिमस हो चिक आएगा, ओधी पूरी टीम, सिंगर, लेरिक्स ते प्रोडूसर मेरे नाल मुजूद ने ते रिकॉर्डिंग जि कि यहां दा जिड़ा ताड़े माइंड से विच किस तरह आया, बेसिकली मैं ते एक विजनस में आगा, ते मेरी कला ने नाल बहुत रूची, बच्पन तो यह बहुत रूची सी, और कला नू मैं एक बैलेंस समेंदा लाइफ दे, एक बहुत बटा बैलेंस, कि असी एक अं डांस किसे नों लिखना, किसे नों गाना, इस चीज़ां वो एक बैलेंस है कि यह ने, ते उस मदे नजर मैं जो थोड़ा डेफ ते चुत रहा ते मैं देख्या है कि आजकल कई सालां तो अच्छे सोलफुल म्यूजिक या गाने नहीं आ रहे ने, ओ क्यों नहीं आ रहे है आए, चंगा लगे, साड़ी विरासत भी बची रहे और साड़ा पास, प्रेजन फ्यूचर बड़ा खूब सुरत होए, ओ चीज़ां मैं दिमाग लाएक के यह गाना, मैं डिजाइन किता, और कुदर्ती शैली मैम मेरे नाली काम करते ने, स्पिछले दास सालां तो, ते यह माननू पाया, जड़ा इबादस सौंग है गा, ते ओ फिर जड़ा एक लिरिक्स जो मिलिया, ते मैं कहा भई, एदे ते गाना बनना चाहिए, ते यह जो तो लिरिक्स मिलिया ते फिर इसी सिंगर लग बन लग पे, ते यह भी परमात्मती कुदर सी, मैं तर अम्शाला मेड जट्थे कित्थे, तो मैं दुझे दिन फाड ले आना, मैं कहा जी आओ पाजी आज शामीना सी महफिल लाने है, और ऐसी महफिल लगी कि ओ, मैं तो अन्नों दसना की, ओ, एक ऐसा यादगार बनेया, कि उते जिनने भी चाली पंजाल लोग से जिन्दगी कदीनी पूल लग फिर मैं अब लिंदर नों किया जी दुसीय गाना गाना बस यह सिल्सला शुरू होया, और प्रमात्मा दी किरपा हो ही बनन तो लेके बड़ा कुछ पॉजिटिव होंदा गया, होंदा गया, होंदा गया, और असी लांच ती ती तरीक नों किता गाना, सटल क्लब भी सड़ हो ही दे आपशनला गया अचा मैसिटिए लुगिंख वो यह सरYU आपनी जान आपना गया है, आपनी पता, 99% दो लुगा सी गहाल नहीं पता, कि मैं शिंग कहीं रड़ा कि मैं कि मैं हॉगिटर, कि मैं रैटर, कि मैं दंसर, कि मैं बोक्सर आउं, कि मैं सैकलिस्त अचि ते अगर किसे उनुप पदा है कि ओ की है तो टैलेंट ऐसी लब रहे हैं क्योंकि किसे बंदे जो अंदला कड़ना थोड़ डिफिकल्ट होंदा काम अगर कोई ते आर है उनुप पदा है कि मैं यह हगाँ ते वी आर देयर फॉन्द इंटेट्मेंट इंडरस्ट्री ऐसी फिर उनुप पिच्चराइज करना होंदा एगा लेकिन सब तो जड़ा वड़ी चीज है लिखन दी जड़ी लाइना होंदी आने ओ किस तरह लिखियां जान ते किस तरीके ना उनुप अगे पेश कीता जावे एदे बास्ते सी जाना आंगे मैं तड़ा स्वागात साड़े चैनल जे सब तो पहले नाम किये दाड़ा ते जेड़ा इही गाना इबादत हैगा इस सूफी सौंग हैगा बहुत ही इस तरह लगदा भी बहुत ही टाइम पाके लिखे आगया और दिलों लिखे आगया थैंक यू सो मच सर एक्चली मेरा नाम शैली वादवा है ते मैं एक सफर हुंदा है ते मेरे सौंग ने कापियां दे पन्या तो ए सौंग तक बनन तक दा रिड़ा सफर तया किता है ते मैं अपने अंदाज ची कविता दे रूप ची तो नों कवांगी कि मैं चुप चाप यू ने रह सकी मेरी बात में कुछ बात थी मेरे हाथ जरा से छिल अब तलक जो बंद आवास थी मेरी कलम नमाज बन गई मेरी लवज कबूल हो गए मेरी कविता कोई फरियाद थी ते इसकार के एड़ा इबादस सौंग है एक फरियाद ही है एक फरियाद ही किती है मैं परमात्मानू ते इस सौंग जदो मैं नों शब्द दिते मनिंदर जी कि कुई भी काम कर दे जाओं किसी इनना को शब्द आयी कोस्ट्यूम तो लेके किरदार तो लेके लोकेशन तो लेके इवन कि ज्ड़ी तक इननन्य खुद चार चार बार जाके विज़ित करके पर फाइनल किती है जिनने पैशन में इस सौंग नू लिख्या सी उस तो जादा पैशन नाल है एना ने उस सौंग नाल जस्टिस किता है बल्जिंदर जी जड़े की सौंग दे सिंगर ने इनना बारे मैं गल कमागे कि जदो इनना दी अवाज मेंनू सुनाई ते मैंनू उसी स्विच रांजे दा रोल का रहे ने ते बस मैं कमागे कि जिस वक्त तेनो नू पता लगया ए उसी वक्त रांजा हो गए जिस वक्त तेनो नू पता लगया कि ने रांजे दा किरदार करना है ए टोटली रांजा हो गया उस टोटली इंटुइट ते टेड़ी हीर है उस हीर जड़ों ज़ुक्त नहीं देख दिए उन्हों देखके लगड़ा कि जदो कोई हीर होएगी तो शायद एद्दादी होएगी हीर एद्दादी हीर रही होएगी इसका कि मैं सारी टीम था बहुत थैंक्फुलां सपेशली मनिंदर जी था कि उन्हाने मैंने मेनू इन मोंका दि जो इस सॉंग दे विच आवाज जड़ी है कि इस तोनो सुनाने है दो बोल ओदे जड़ी है ने बैंसाब सनो सबता पहले गल सूफी सॉंग जड़ाएगा सूफी कहना बहुत सुखा हैगा लेकिन एदे विच डुबना बहुत उखा हैगा सर दो लाइना इस इबादत सॉंग लिए जरूर जी जरूर थोड़ी चैनल दा तैदलो तानवादी है तो सी टाइम कड़ के आई और इबादत ट इस तरह हम आप से मोहब्त करते हैं इस तरह हम आप से मोहब्त करते हैं इबादत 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 करते हैं इबादत इबादत करते हैं तो अन्हों जदो इस सॉंग बारे दस्या गया, लिरिक्स तो सी पड़े, देखे, म्यूजिक नो सुनेया, तो अन्हों की फील होया अभी मैं इस सॉंग वास्ते हैगा, या मैंनो ट्राई करना चाहिदा है, या उखा लगया कुछ? असल चो मेरा शुरू तो इंटरास्ट देड़ा, सूफी म्यूजिक देबच बहुत रहा, जदो तो मैं गाना शुरू कीता, मनिंदर सार एक ऐसे इंसान है, उना नो तुसी पहला भी मिल लेया, बाच्वा भी मिल लूगे, ओ बंदे अद्दान देया, जे तुसी कोई भी काम उना ने थो अनों कहता, तो उसी मना निकार साले, सो मेरे नाल भी दे हुई, मैंनों बड़े प्यार दे नाल ने कहा, ते बड़ा चंगा लगा इस गाने नों गाके, और मेरी रूदा एह गानाया, सो बहुत बदिया लगा, जेटे तो अनों देख रहेने, लोग, पंजाब नौर्थ इंडियन देख रहेने, और भी बॉलिवुड, पॉलिवुड तो सारे देख रहेने, उना नों तुसी की कहना जाओगे भी एह सौंग नों जे सुनना हैगा, किस लिंक ते जान, ते किस तरह नों सर्च करके देख सकते ने, ते गाने ता जड़ा रूहानी टच है किस तरह देखा यूटूब दे उते वैलवल या जी गाना है, इवादत तुसी पार साग देया, उते तो नों यह गाना मिलेगा, ओजस क्रेशन चैनल है, उते गाना है, सूफी असल दे वेच एक इसे नों जबरदास्ती नी सुनाया जासा था, रूह जेस बंदे दी उद् सूफी या, उस म्यूजिक देना आलो, उनों प्यार या, तो मैंनों लगदा वाक्या इनों सूनोगा, तो ए सारी टीम तुसी देखेगी, सिंगर जड़े सी बल्दिंदर बैंजी दे मैडम शैली जी, जिनाने लिरिक्स लिखे सिगे, उस तो बाद एक प्रडियूसर दा ज चीजनों दिखाना, पिच्राइज करना, यानि कि सिनिमा दे उते या, कैमरे दे अगया के उस चीजनों पूरा फील करके दिखाना, ओ देवेच मेरे नाल मुझूद ने, जिस गाने देवेच जिनाने एक्ट किता हैगा, सर तड़ा स्वागत है, ते की नाम है तड़ा ते क बहुत ही ज्यादा इंट्रस्टिंग रहा है, I would say कि ये बहुत ज्यादा डिवाइन रहा है, क्योंकि इससे पहले भी हमने काफी किरदार किया है, तो मुझे ऐसा लगता है कि ये मेरे लिए भी एक रिस्पॉंसिबिलिटी थी, कि एक रांजा जैसा केरेक्टर अगर हमारे पास आता है, और हमारे पंजाब में अगर इसको और ज्यादा प्रमोट किया जा सकता है, उन गाने के कंपेरिस्दन जो कि आजकल चल रहे हैं, तो ये मुझे लगता है कि हमारी जिम्मेदारी है कि ऐसे ऐसे ट्रेडिशन को आगे लेके जाएं, ताकि हमारे यूद को इसकी वेल्यू समझ में आए, तो हमारी कोशिश रही है पूरी की पूरी तरह से कि इस गाने को जितना ज्यादा से ज्यादा प्यार दिया जाए और आप लोगों ने बहुत प्यार दिया, तो कैसा लग रहा था आपको, एक दम बिंदास लग रहा था, क्योंकि सारी की सारी टीम जो थी, बहुत कॉपरेटिव थी, और सबसे बड़ी बात है, डिवाइन इंटर्वेंशन थी, जब परमात्मा का हाथ आपके उपर होता है, जब आप करने लगते हैं, तो आपके लिए चीजे इतनी आसान हो जाती है, जैसे बस मखन की तरह काम हो जाता है, तो हमारे लिए इस इंसिट्यूट दे विच एक हैड दी, पोस्टे है गयो, ते काफी इते सिंगर आ रहे ने, म्यूजिक राइटर ने तो नों सारी जान देने, तो तुसी जड़े आज जी रेट दे विच कहियां है, टैलेंट छुपया होंदा हैगा, वो शीनों किस तरह आपा उबार सक इस तरह दी, गोण जड़ा हैगा, तो उसी दास सक दे, इश्मीत सिंग म्योजिक इंस्टिट्यूट विच जड़ी साथी मैंडेट ही है, कि ट्रूली, सिंसीरली, डेडिकेटली, डेडिकेटली, एंड रिलिजियसली, गुरूम करना, जड़े बच्चे एथे सिख देने, वो एक्चुली ट्रेन हों देने, उस अपने फील देचे, पामें वो निरित दाया, पामें भादन दाया, पामें गायन दाया, ते ए टेलेंट गुरूम होया है, उन्ना नो प्रॉपरली प्रजेक्शन देन लई, जड़े प्रड़क्शन हाउसे ने, इन्ना दा उस तो बा इन्ना ने एक जड़े टेलेंट दा, एक अपना थ्रेशोल्ड लेवल, ओ पामें लिरिक्स दाया, पामें ओ सिंगिंग दाया, म्यूजिक दाया, और प्रेजेंटिशन दाया, उस दा, क्योंकि जड़ा पर्पर्पर्पर्पर्पर्पर्पर्पर्पर्पर्पर्पर्पर् इसनों कंट्रोल करेगा बट ए तुंदले तो तुंदला कंप्लिकेट हो गया है एस तरह दे सॉंग जड़े हिंदुवादी होन या किसे तर्मनु लेके आपस लड़ाना ले होन जे ओ किसे ने गाये या लिखे भी ते उना दे सकत कारवाई किती जाएगे इस तरह दा जड़ा कदम हैगा किस तरह दो लगदाएगा ए मानसावदा अतीश लगगा यह कदम है ए गल पहला क्यों नहीं होई ए मैसूस होनदा है एस एजंडे नों लेके मैं कल्चर मिनिस्ट्रीच पहली या सरकारां को ग्यावी सी बी सर तुसी अपना कुछ की वर्ड्स ब्लैक लिस्ट कर देओ और जिस से लिस्ट है के ने ओर लिरिसिस में पुछा जाए जिसने गायों सिंगर में पुछा जाए जिसने उन्हों फंड कीता अपर पुछा जाए ते कोई काउंटेबिल्टी आ जाए सो देट के तुसी फैमिलीच बैठके पंजाब वाली जगत जिते पंजाब वस्दा गुरां देना थे उते एहो जाए लच्चर जड़ा सब्जेक्ट है और प्रिवेल के वें कर रहे है ते इस करके एह बड़ा जरूरी सी गा और इसे करके और जड़ास क्रियेशन्स रहेगा ओसी एक्सपेक्टे कर देयां कि समाज इसे सोच देयां कि चंगी टेलेंट नो ए चंगा प्लेटफॉर्म और एन्ना ने अगों चुन के जड़े इस सारा लिरिक्स दा बहुत पारी ये देच जुमावराना रोल है क्योंकि बीज लिरिक्स है जे लिरिक्स जो करेगा सिंगर की करेगा प्रडक्शन ओदेच पारे जड़ा अंकुष सरकारवलों लग रहे है पंजाब दे संगी दे फील्ड इच चंगे दिन आउन वाले सानों ए नसूस असी एक्सपेक्ट कर सक देयां और इसे ही एक्सपेक्टेशन देनाल इश्मीत सिंग म्यूजिक ओजास क्रेशन देनाल राल के इनना दे फ्यूचर जड़ियां प्रडक्शन ने आउटपुट है ओदे विच संगीत तक कांट्रिबूशन अपनी करके सानों बहुत खुशी होएगी अगे भी सर इनना दे कोई अच्छा प्रोजेक्ट आ रहे है कि जिदे बस ते कोई तोसी दसको इनना दे आपलाइन प्रोजेक्ट है गे ने ओदे च कुछ लिरिक्स कुछ कंपोजिशन विच मैंवाल होयां कुछ दे म्यूजिक विच इनवाल है ना ते इस तरह सी राल के चंगी चीज नो चंगे त्रीके नाल जेड़ी रू तो निकले ते रू तक जाए तो निकले ते ड़ता कसर करें तो ओधा जिन्दक जे कोई गणा पापुलर होया है अफ्टर आल सेड़न उन्हें समाज नो की देन दिती ओपर चकर जाना वास्ते जेओ समाज नो डाउन ल से तक भी जाएगा वो चंगी गल करेगा समाज चीज चंगा होए संगीत दे फील्ड दा बहुत पारी एक जोमेवारी है के ओ जदों छोटे बच्चे नो एक ओधी अपनी फैकल्टी जनी जड़ी है ओधी पार है ओधी जड़ी है स्ट्रेंथ है ओधी पाइपलाइन लाग जान चे वो दे गाएन करन चे ओधी डांस करन चे एक चंगीाई था वाइबरेशन ऑन समाझ चे एफ ना माम पे लिगरवे खोश होन ते स होती ही सो समझ के प्रेजेंटेशन देनी चाहिए है गया इबादत टीम मेरे नाल मुझूद थी गी सारी असी फिर लेके आवागे नवी टीम नवी संगीत गे नवी प्रोडूसर ते नवे लिरिक्स राइटर्स दे नाल तो सी देख देरो लाइव ते चैनल